एलो दोस्तों वेल्कम टुमाई इंडियन फूट का जाना तो आज हम बनाने जा रहे हैं बेशन के अजवाइन के पकोड़ी तो अजवाइन को हमने गम्री से तोड़ कर रखा है तो इसके लिए हमने बेशन लिया है कटी हुई हरी मिर्ची लिए हरी धनिया तो अब इसमें हम मारी कटी हुई हरी मिर्ची एड़ करेंगे अब इसके बाद हम इसमें लाल मिर्ची पिसी हुई एड़ करेंगे इसके बाद हम इसमें पिसी हुई धनिया एड़ करेंगे इसके बाद हम इसमें थोड़ी सी अजवाइन एड़ करेंगे अजवाइन से इसका फ्लीवर बहुत अच्छा आए आव मिष्की वाल समय कोड़ी से हेंग करेंगे इसे इसमें अच्छी खुष्पु आती है आव मिष्क थोड़ा साजी डीड़ा भीए तरीजीरे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है और इस में बनीश फूल्ल नमक आठ करेंगे अब हम इसको पानी डाल के अच्छे से मिला लेंगे ताकि इसका अच्छा सा गाड़ा सा प्रिष्ट बन के तयार हो जाए और इसमें थोड़ा सा पानी और एड़ करेंगे और फिर तो अच्छे से मिला लेंगे अब ही अच्छे से पेष्ट बन के तयार होने वाला है तो इसको थोड़ा सा और मिला लेंगे अच्छे से ताकि इसके पाकोड़ी बहुत ही अच्छे बन है अब हम गेस को ओन करेंगे और इस तर हम इसको फ्राइफ एन तो रख देंगे अब इसमें मस्टर्ड और डाल इसको फिर हम दीरे से अच्छी से गरम हो जाए तब तक इसको रखा रहने देंगे अब यह गरम हो गया तो हम इसमें अच्वाइन के पत्ते डिप करके डालते जाएंगे ये इक हमारी आजवाईन को पकोडे बहुत करें जालती है इह एक पकोड़ी को पकोड़े करते हैं इसको अपने घंली है शाय। बैस के बंहारे हम विए सारी शायी कि आपकोड़ volontar है अजवान के पकॉड़े बहुत ही अच्छी लगते हैं और बहुत ही खायदे बन दोते हैं आप इनको सारो दीरे-थीरे से से शेक लेंगे और इनको पलट के दूसरी साथ से भी शेक लेंगे ठाकि यह उच्छी से शेक जाएं आप इले एक बार तदाए जरूरकर तरहें कि यह खाने में बहुत ही अच्छे लगते हैं इस तरह से इनको सेख सैख लेंगे अच्छी से गज़ाएं अब इन को एक जाएं नियुक्त करहिसे ना qona वारा ला थे पहुत है तक मेलते जुद्साफ़で इसको हम तमाटर धनिया की चटनी के साथ खा शकती हैं अगर आपको यह पकोड़े अच्छे लगें तो आप भी अपनी घर में जरूर बनाए और चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें सेर करें और कमेंट करके जरूर बताएं का तब तब के लिए धन बाद मिलते हैं